नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का पाथफाइंडर पर। सो Bangladesh की जो नई सरकार है उसके द्वारा अब भारत को एक और बड़ा झटका दिया गया है। उन्होंने यहाँ पे ऐलान कर दिया है कि Bangladesh में जो पहले शेख हसीना की गवर्नमेंट थी उनके द्वारा जो भी भारत सरकार के साथ MoUs को साइन किया गया था, जो भी उनके द्वारा यहाँ पे Projects को साइन किया गया था, हम उन सभी MoUs और Projects को यहाँ पे खारिज करने वाले हैं अगर हमें लगा कि ये वाले जो Projects हैं इसका Bangladesh को कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं खबर जो है दोस्तों कल रात को ही सामने आई है। Bangladesh to review and scrap non beneficial MoUs and projects जो कि उन्होंने भारत के साथ साइन किए हैं। और ये जो स्टेटमेंट है ये Bangladesh के जो नए फॉरेन अफेयर्स के एडवाइज़र कह लीजिए या मंत्री कह लीजिए उनके द्वारा ये वाला स्टेटमेंट यहाँ पर दिया गया है। Now very very interestingly ये स्टेटमेंट उन्होंने कब दिया, वो बेसिकली एक मीटिंग कर कर आए थे ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉपरेशन की, जहां पर पाकिस्तान भी मौजूद था। उस मीटिंग को जब वो करके वापस Bangladesh लौटे एंड इमीडिएटली उनके द्वारा यहां पर ये स्टेटमेंट दिया गया है। एंड मोर वरिंगली Bangladesh के द्वारा दोस्तों उनके एक और मिनिस्टर हैं, एक और जो वाटर रिसोर्सेज को लेके मिनिस्टर हैं, उन्होंने यहाँ पर भारत को Teesta Agreement को लेकर भी एक चेतावनी दे दी है, जिसको कि आप कह सकते हैं कि एक तरीके से इनडायरेक्ट वार्निंग है जो कि उन्होंने India को यहाँ पर इशू कर दिया है। यहाँ पर आप उनके द्वारा दिया गया स्टेटमेंट देखिए, उन्होंने कहा कि मैं समझता हूं कि तीस्ता ट्रीटी को लेकर India के साथ हम लोग बातचीत के साथ इन मुद्दों को सुलझा सकते हैं, लेकिन साथ में ये कहा कि अगर बातचीत से मुद्दे नहीं सुलझे तो उस केस में Bangladesh इस मुद्दे को इंटरनेशनलाइज करेगा एंड साथ में जो इंटरनेशनल प्रिंसिपल्स है उसके तहत हम लोग इस समझौते को यहाँ पर अचीव करने का प्रयास करने वाले हैं। यहाँ पर ये बड़ी इसलिए बन जाती है because government ने ये कहा है कि जो अभी तक पुराने वर्षों में जो भारत ने पुराने Projects भी Bangladesh के साथ साइन किए थे उनको भी हम लोग खारिज करेंगे एंड ऑल्सो जो Teesta Water Treaty को लेकर अभी तक जो हमारी Bangladesh के साथ बातचीत हो रही थी उसको लेकर अब जो नई सरकार है वो बातचीत नहीं बल्कि सीधी सीधी यहाँ पर चेतावनी हमें दे रही है। बात करेंगे दोस्तों इन सारी डेवलपमेंट्स के बारे में जो हमें देखने को मिली हैं, कौन से कौन से वो MoUs हैं, कौन से कौन से वो Projects हैं जिनको यहाँ पे स्क्रैप करने की बातचीत हो रही है एंड मोर इंपॉर्टेंटली समझा जाएगा कि इससे भारत के ऊपर क्या-क्या डोमेस्टिक और जियोपॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस देखने को मिलने वाली हैं। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा कि Unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स नई दिल्ली के करोल बाग एवं मुखर्जी नगर एंड साथ में उत्तर प्रदेश के Prayagraj में आ चुके हैं। इन सभी ऑफलाइन सेंटर्स में हम लोग आपके लिए जीएस बैचेस को लेकर आ रहे हैं। यहाँ पर दी गई डेट्स को हम लोग इन नए बैचेस को लॉन्च करने वाले हैं। एंड दोस्तों, जीएस बैचेस के साथ साथ हम लोग आपके लिए इन्हीं सेंटर्स में CSAT, essay writing classes, current affairs coverage, test series and even doubt solving और मेंटरशिप जैसी सेवा सेवाएं भी अवेलेबल करवा रहे हैं। आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, आप या तो सेंटर को विजिट कर सकते हैं या फिर आप नीचे दिए गए इन फ़ोन नंबर्स पर फ़ोन भी कर सकते हैं। फ्री study material प्राप्त करने के लिए या फिर UPSC के सिलेबस को प्राप्त करने के लिए आप लोग हमारी Unacademy ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक अवेलेबल करवाया गया है। ऑल राइट, सो डायरेक्टली हमें जो खबर में देखने को मिला है वहां पर आप देखिए, Bangladesh की जो नई अंतरिम सरकार है, जिसको कि एक तरीके से मोहम्मद यूनुस यहाँ पे चला रहे हैं, उन्होंने यहाँ पे ऐलान कर दिया है कि कोई भी MoU या कोई भी प्रोजेक्ट जो कि उनको लगता है कि Bangladesh को इसका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, उस प्रोजेक्ट को हम लोग पहले रिव्यू करेंगे एंड उसके बाद हम लोग उस प्रोजेक्ट को भारत के साथ यहाँ पर खारिज कर देंगे। एग्जैक्ट स्टेटमेंट आप देखिए यहाँ पर जो दिया गया है, Bangladesh के जो नए फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर या फॉरेन अफेयर्स एडवाइज़र कह लीजिए, उन्होंने कहा कि MoUs कोई अग्रीमेंट नहीं होते एंड उनको जब चाहें हम रिवाइज कर सकते हैं। अगर बांग्लादेशी गवर्नमेंट को लगता है कि ये MoUs हमारे लिए बेनिफिशियल नहीं है तो हम लोग पहले उनका विश्लेषण करेंगे एंड उसके बाद अगर हमें लगा तो या तो उसको मॉडिफाई करेंगे या फिर हम लोग उस अग्रीमेंट को यहाँ पर रिवोक कर देंगे। Very very interestingly as I told you, ये वाले जो Bangladesh के नए फॉरेन अफेयर्स के मंत्री हैं, ये एक ओआईसी की मीटिंग को करके लौट रहे थे, जहां पर इनकी मुलाकात पाकिस्तान के भी मंत्रियों से हुई एंड इमीडिएटली आते ही इनके द्वारा इस तरीके का एक एंटी India स्टेटमेंट यहां पर दिया गया है। एंड आपको बता दूं, ये वही वाले मंत्री हैं जिन्होंने आज से दो दिन पहले ये डिमांड करी थी कि अगर Bangladesh को लगा तो हम लोग शेख हसीना जी की जो रिटर्न है वो भी India से हम लोग डिमांड कर सकते हैं। खैर, कौन से कौन से MoUs को यहाँ पे रेडार में लाया गया है, आपको बता दूं, अभी जब शेख हसीना की गवर्नमेंट दोबारा सत्ता में आई थी, फरवरी 2024 के आसपास की बात है, उसके बाद शेख हसीना जो है वो भारत के दौरे पर आई थी और ये दौरा हुआ था जून 2024 में। आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हैं जून 2024 के आखिरी दिनों की बात है जब Sheikh Hasina as prime minister of Bangladesh Bharat के दौरे पर आई थी, तो उस समय दोनों देशों के बीच में एग्जैक्टली 10 MoUs को साइन किया गया था और ये जो 10 MoUs थे इसमें से कुछ ब्लू इकोनॉमी के साथ संबंधित थे, कुछ संबंधित थे maritime cooperation in Bay of Bengal and Indian Ocean region, कुछ संबंधित थे Bangladesh की ओशनोग्राफिक रिसर्च इंस्टीट्यूट के साथ मिलकर के हमारा जो CSIR है वो यहाँ पर कुछ कुछ रिसर्च करने वाला था, कुछ यहाँ पे संबंधित थे रेल कनेक्टिविटी को लेकर, कुछ यहाँ पे संबंधित थे व्यापार को लेकर। और इन्होंने कहा है कि ये सारे के सारे जो भी MoUs यहाँ पे साइन किए गए थे उन सभी का विश्लेषण हम लोग करने वाले हैं। ये तो ठीक है, लेकिन जो ज़्यादा सरप्राइजिंग डेवलपमेंट देखने को मिली है, Bangladesh ने यहाँ पर यह भी अनाउंस कर दिया है कि जो पुराने जो LOC Projects थे, जो भी India के द्वारा लोन पे दिए गए Projects थे, इनको हम लोग लाइन ऑफ क्रेडिट्स कहते हैं, उनको भी रिव्यू में डाला जाएगा। आपको मैं थोड़ी हिस्ट्री बता दूं, India ने अभी तक Bangladesh को कुल मिला के तीन कुल मिला के लोन्स दिए हैं, जिसमें से एक सन 2010 में, दूसरा 16 में एंड तीसरा सन 2017 में दिया था, जिनकी कुल वैल्यू ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट साढ़े सात बिलियन डॉलर की थी। एंड Bangladesh की जो नई इंटरिम गवर्नमेंट है उन्होंने यहाँ पर कहा है कि कई सारे यहाँ पर Projects जो कि India के लोन से Bangladesh में बनाए जा रहे हैं, ये कई सारे Projects ऐसे हैं जो कि केवल इंडियंस को ही फ़ायदा दे रहे हैं, इंडियन गवर्नमेंट को ही यहाँ पर फ़ायदा दे रहे हैं। बल्कि उन्होंने यहाँ पर एग्जाम्पल भी दिया कि फॉर एग्जाम्पल एक फोर लेन रोड है जो कि Bangladesh में आशुगंज से Bangladesh के अखौरा तक चलती है, लेकिन वो वाली जो फोर लेन रोड है वो केवल भारत को ही फ़ायदा दे रही है। ना ये थोड़ा सरप्राइजिंग बन जाता है दोस्तों, क्योंकि भारत सरकार के द्वारा दिया गया लोन था, सड़क बनाई गई कंप्लीटली Bangladesh के अंदर, एंड उस पर भी Bangladesh की नई सरकार कहती है कि इसका फ़ायदा केवल भारत को हो रहा है। यहाँ से आप अंदाज़ा भी लगा सकते हैं कि किस तरीके से भारत को गलत तरीके से यहाँ पे टारगेट किया जा रहा है, जबकि जो कंप्लीट रोड की कंस्ट्रक्शन है ये दोनों ही एरियाज हमें Bangladesh में ही देखने को मिल जाते हैं। एंड the most surprising चीज़ जो कि हमें यहाँ देखने को मिली है, that is with respect to the Teesta water sharing agreement. वहाँ पर Bangladesh की जो गवर्नमेंट है उन्होंने यहाँ पर क्या कहा है, सबसे पहले तो इनके जो नए वाटर रिसोर्सेज के एडवाइज़र या मिनिस्टर कह लीजिए सईदा रिजवाना हसन, इन्होंने यहाँ पर कहा कि जो अपर राइपेरियन और लोअर राइपेरियन कंट्रीज़ हैं इनको इंटरनेशनल प्रिंसिपल्स को अडहेयर करना चाहिए, जिसके बेसिस पे पानी का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो तय किया जाना चाहिए। एंड साथ में इन्होंने कहा कि हम लोग भारत के साथ Teesta Water शेयरिंग ट्रीटी को लेकर जो बातचीत है इसको रीस्टार्ट करने में भी इंटरेस्ट शो करते हैं, यानी कि हम लोग India के साथ बातचीत को दोबारा शुरू करना चाहते हैं। लेकिन साथ ही में इन्होंने एक तरीके से वार्निंग दे दी, बल्कि मैं कहूँगा इनडायरेक्ट भी नहीं, एक तरीके से डायरेक्ट वार्निंग ही दे दी है। इन्होंने कहा है कि हम उम्मीद तो यही करते हैं कि जो भी यहाँ पे प्रॉब्लम्स हैं इनको रिजॉल्व किया जाएगा एमिकेबली, यानी कि बातचीत के थ्रू, फ्रेंडशिप के माध्यम से रिजॉल्व किया जाएगा। लेकिन साथ में ये भी एक इशारा कर दिया कि अगर बातचीत से नहीं सॉल्व होती है तो Bangladesh इस मुद्दे को इंटरनेशनलाइज करेगा, इंटरनेशनल लीगल डॉक्यूमेंट्स पेश करेगा एंड प्रिंसिपल्स के आधार पर हम लोग India के अगेंस्ट एक यहाँ पर केस भी लड़ना शुरू कर सकते हैं अगर ये अग्रीमेंट यहाँ पर रीच नहीं होता है। इसकी भी आपको हिस्ट्री बता दूं, कई बार कोशिश करी गई थी कि ये वाला अग्रीमेंट यहाँ पे साइन किया जाए, लेकिन दोस्तों अग्रीमेंट साइन नहीं हो पाया था। आज से कई साल पहले, इनफैक्ट 2010-11 के आसपास की बात है, अग्रीमेंट को साइन करने की बातचीत हुई थी, लेकिन उस टाइम पे वेस्ट बंगाल की जो सीएम थी ममता बनर्जी, उन्होंने कहा कि जी नहीं, अगर ये अग्रीमेंट साइन होता है तो इसका जो वेस्ट बंगाल के कई सारे हिस्से हैं उनको नुकसान हो सकता है एंड इसीलिए हम लोग इस अग्रीमेंट को साइन करने के फेवर में नहीं हैं। लेकिन और इस चीज़ को जो शेख हसीना गवर्नमेंट थी वो अंडरस्टैंड कर रही थी एंड इसीलिए वो एक अलग तरीके का प्रोजेक्ट यहाँ पर प्लान कर रही थी जिसके माध्यम से वो एक नया तीस्ता के ऊपर कुछ कुछ वाटर शेयरिंग को लेकर Projects को प्लान किया जा रहा था, जिसके माध्यम से ये मेक श्योर किया जाता कि northern part of West Bengal को भी दिक्कत ना आती और जो नॉर्दर्न पार्ट ऑफ Bangladesh है उसमें भी दिक्कत ना आती। लेकिन जो नई सरकार आई है, मोहम्मद यूनुस की जो सरकार आई है, वो सीधा सीधा ये कह रही है कि हम इस अग्रीमेंट को फाइनलाइज करेंगे, नहीं फाइनलाइज हुआ तो हम लोग जो हैं सीधा सीधा इस मुद्दे को इंटरनेशनलाइज करने वाले हैं। सो ओवरऑल ये सारी की सारी जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं इसके दोस्तों भारत के ऊपर मल्टीपल इम्प्लीकेशंस देखने को मिलने वाले हैं। पहले तो बहुत सारे हम लोग जो अग्रीमेंट साइन कर रहे थे वो इस तरीके से थे कि हम लोग डायरेक्टली अपने नॉर्थ ईस्ट के साथ कनेक्टिविटी को बढ़ा सकें, तो पहले तो वो यहाँ पे सफ़र करने वाली है because अब जो नई गवर्नमेंट है वो ऑब्वियसली इतनी कंप्लाइंट नहीं होने वाली है। एंड अगर जो तीस्ता वाटर ट्रीटी को लेकर इस तरीके से ये लोग धमकी दे रहे हैं, this can create some water issues for the northern parts of West Bengal, जो कि अगेन हमें वहाँ पे मालूम है कि आबादी बहुत ज़्यादा है एंड वाटर स्कैर्सिटी भी देखने को मिलती है। एंड मोर इम्पॉर्टेंटली जो भी Projects, जो भी ये लोन्स India के साथ खारिज करने वाले हैं, there is almost hundred percent possibility कि ये सारे के सारे जो Projects हैं ये अल्टीमेटली china को ही दिए जाएंगे, because already जो हम देख रहे हैं जब से नई सरकार आई है ये ऑलरेडी china के साथ अपने संबंधों को बेटर करना शुरू कर चुकी है। सो यहाँ पर India के लिए डोमेस्टिक एंड यहाँ पर भारत के लिए जियोपॉलिटिकल भी हमें देखने को मिलने वाले हैं। देखते हैं क्या होता है, गवर्नमेंट क्या स्टैंड लेती है। ऑब्वियसली इंडियन गवर्नमेंट भी इसको फॉलो कर रही होगी एंड जल्द ही हमें उनकी तरफ से भी कुछ ना कुछ यहाँ पर रिप्लाई देखने को मिल सकता है। जो भी डेवलपमेंट होगी आपके सामने हम लोग पेश करेंगे। आप लोग जो भी सोचते हैं ज़रूर बताएं हमें कॉमेंट सेक्शन में। Thank you so much for listening, stay tuned and.